अजमेर के आदर्श नगर थाने में विवाहिता ने अपने ससुर और दोस्त के द्वारा सामोहीक दुशकर्म का मुकदमा धर्च कराया है पेडिता का आरोप है कि इस दुशकर्म की जानकारी उसके पती को है लेकिन फिर भी कोई सुनवाई नहीं की जा रही है इस सम्मंद में पेडिता की शिकायत पर पुलिस ने मुकदमा धर्च कर लिया है मामले की जानकारी देते हुए थाना प्रभारी हेमराज मुंड ने बताया कि विवाहिता स्पी कार्याले पहुंची थी जहांपर पेडिता ने ससुर और उसके दोस्त पर सामोहिक दुशकर्म की जानकारी दी और इस मामले में पती की कितनी मिली भगत है इसे लेकर जानकारी चुटाई जा रही है पीडिता की शिकायक पर मुगत्मा दर्ज करते हुए बयान लिये जा रहे है जिसके आधार पर अगरीन अनुसल दान किया जाएगा एक वगता ने अपने साथ येंगरप के समन में रिपोर्ट पेस किया जाएगा खबर की हो सत्यता हो या खबर की अनकहीं दासता है होगी सच्चाई की वापसी SKV News सच्चाई की वापसी